नमस्कार दर्शकों एचटूडे में आपका स्वागत है। चुनावी बेला में आपका स्वागत है। मैं हूं दीपिका। तो आज हम आए हैं ग्राम पंचायत जोल सप्पड़ में, जहां से उप प्रधान पद के उम्मीदवार दलीप सिंह संबरू जो हैं वो चुनावी मैदान में उतरे हैं और हम इनसे जानेंगे कि इनका चुनाव चिन्ह क्या है और लोगों को लोगों का इनको कैसा समर्थन मिल रहा है। नमस्कार सर।
नमस्कार जी।
सर, आपका स्टूडियो में स्वागत है।
मैं स्टूडियो वालों का स्वागत करता हूं जिन्होंने कि अपना बहुमूल्य समय देके मुझे समय दिया है।
सर, आप उप प्रधान पद के लिए चुनावी मैदान में उतरे हैं तो आपको चुनाव चिन्ह जो है वो क्या दिया गया है?
मुझे चुनाव चिन्ह लेटर बॉक्स दिया गया है जो कि पहले नंबर पर ही है और मैं <clears throat> पंचायत वासियों से अपील करता हूं कि मुझे भारी मात्रा में उसमें निशान में मुझे विजय बनाए, तो अपना सहयोग समर्थन देके विजय बनाए।
सर, जैसे आप प्रचार प्रसार कर रहे हैं तो लोगों का कैसा समर्थन मिल रहा है?
इसमें मुझे बहुत ही अच्छा समर्थन मिल रहा है, सहयोग मिल रहा है लोगों के लिए, क्योंकि मैं एक ईमानदारी के मुद्दे पर उतरा हूं और मेरा कोई पंचायत में उतरने को दे नहीं था, परंतु एक मैं पंचायत को विकसित कर सकूं वो मेरा मुद्दा। मेरा ये लक्ष्य नहीं है कि किसी को मतलब हराने जिताने से नहीं है, मैं एक पंचायत के विकसित करने के लिए ही पंचायत में डेवलपमेंट करने, विकास करने के लिए मैदान में उतरा हूँ। और इस विकास के मुद्दे पंचायत काफ़ी पिछड़ी हुई पहले, क्योंकि हर जगह दूसरी पंचायतों में संपर्क रोड से घरों को जोड़ना बा इसमें एक गंदी, इसमें सफाई के लिए अपने गंदे पानी के लिए छोटे टैंक बनाना, उसमें हमारी पंचायत बहुत पीछे है। और बाकी चीज़ों में इसमें बाकी विकास में बातों में आगे है। अभी हमारी पंचायत हमें नहीं पता क्या है, मीडिया में देखो, मोबाइल में देखो, दूरभाष में देखो, जोल सप्पड़ पंचायत में ये घोटाले ऐसा वैसा, मुझे नहीं पता वो है या नहीं है, परंतु अभी तक ये नहीं पता लग सका इसमें गलत कौन है। अगर पंचायत की साफ नीति तो साफ नीति से ही इस मुद्दे से बाहर निकल जाते, अभी नहीं निकले हैं।
सर, जैसे आप प्रचार प्रसार कर रहे हैं तो लोग जो हैं क्या समस्याएं आपके समक्ष रख रहे हैं?
लोग हमारे समक्ष में समस्या रख रहे हैं कि हमारी जैसे एक खेती, इस खेती को उजाड़ आवारा पशुओं की समस्या, बाकी हमारी पंचायत भवन भी अच्छा नहीं है, उसमें उसकी समस्या, जैसे किसी के लिए अगर हमारा पहले जनमंच होता तो उसमें बैठने के लिए समस्या उपलब्ध नहीं है, किसी को धूप में या इधर उधर छुप के ही ये बैठना पड़ता था और अगर किसी को इकट्ठे हमारे पंचायतवासी पूरे एक जगह समस्या नहीं रख सकते थे।
बाकी दूसरी समस्या आती है हमारी इसमें पंचायत में, एक तो ये भी समस्या है कि पंचायत ईमानदारी से होनी चाहिए, जो कि हमारी बदनाम इस टाइम मुद्दों के हिसाब से। बाकी दूसरी समस्या आर्थिक, जो हमारा एक सरकार का पैसा ठीक जगह से लोगों तक नहीं पहुंचता है, गरीबों तक नहीं पहुंचता है, वो मेरा मुद्दा है कि सब जो पंचायत को या सरकार की जो निधि हैं जो पंचायत में वो लोगों तक पहुंचाई जाए, सब आम जलास के द्वारा या कोई मीडिया अपने इसमें दूरभाष के द्वारा हर लोगों को पता लगना चाहिए कि सरकार की तरफ से हमारी ये प्रावधान है, ये हमें समस्या ये मिलता है मतलब।
अच्छा सर, तो आप लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे?
मैं लोगों से अपील करना चाहता हूँ, जैसे गरीबों को सब सबसे ज़्यादा गरीब गरीबों के लिए आर्थिक आर्थिक तौर पर जो गरीब है उनके तौर पर जैसे गरीब बच्चों के लिए मुफ्त पढ़ाई, इसका आर्थिक तौर पर जिसको कई कई लोगों को पता नहीं होता, जैसे आजकल सत्तर साल के लिए मतलब पेंशन है, वृद्धा पेंशन है। बाकी दूसरी बच्चों के लिए मुफ्त शिक्षा, इसका प्रावधान होना चाहिए। बाकी और मैंने जैसे अपील में भी अपना ये रखा हुआ है काफ़ी, जैसे मैंने बता दी पंचायत की सभी योजनाओं को आम आदमी तक पहुंचाना, पंचायत में शमशान घाट है उनमें बैठने के लिए निर्माण करवाना, जोल सप्पड़ पंचायत में वैसे ये शौचालय निर्माण शौचालय निर्माण के लिए पहले इन्होंने कुछ मैंने पढ़ा है कि इसमें शौचालय निर्माण आया था, इन्होंने पंचायत वालों ने बाकी कुछ बोला गया कि इसका शौचालय निर्माण हो चुका है कागजों में, परंतु इसमें ग्राउंड में नहीं है। तो शौचालय निर्माण में जब पंचायत से पूछा गया तो उन्होंने बोला कि इधर बढ़ाने के लिए स्थान नहीं, जब हमें पता ही नहीं है तो अगर हमारे तक ये बात पहुंचती तो इसका जो जगह का या समस्या, भूमि की समस्या, उसको समस्या को दूर कर सकते थे, परंतु इसका कोई भी प्रावधान नए पंचायतों में बताया, सिर्फ कागजों तक ही सीमित रहा। मनरेगा के बेरोजगारों के लिए रोजगार बढ़ाना, बाकी एक युवाओं की समस्या को अच्छा खेल मैदान और जिम, उसके लिए जिम खाना का निर्माण कराना, आवारा पशुओं के लिए गौशाला का निर्माण, पैसे इसके लिए तो रखा गया है, इसका उद्घाटन किया उद्घाटन किया भी पत्थर रखने का। आज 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 आजकल गौशाला अगर का निर्माण हो जाता, बा कुछ सरकार के पंचायत के सहयोग से खेतों में बाढ़ लग जाता तो आज काफ़ी ज़्यादा आवारा पशुओं की समस्या से काफ़ी ज़्यादा तक सुलझ जाती। मतलब इसे पशुओं को, इसके किसानों को, पंचायत के किसानों को बहुत बड़ी राहत मिलती। बाकी एक समस्या सर, चौदह अक्टूबर तक मैंने एक नए वोट बनाने की समस्या थी तो काफ़ी लोगों को पता नहीं चला, तो बाकी वोट बच गए। मैंने डीसी साहब को ही लिख के दिया कि बाकी जो वोट बच गए उनको बनाया जाए, और मुझे इसका ये भी मिला, जवाब मिला, वोट बनाने के लिए आदेश मिला। और मैंने लगभग 55 जो कि पंचायत के पास और डीपीओ के पास आवेदन किया, तो वो काफ़ी ज़्यादा बनाए गए। जब अगर चालीस पैंतालीस तो मेरे द्वारा ही नए मत बनाए गए। उससे पंचायत में बहुत ज़्यादा चालीस पैंतालीस आदमियों को चुनाव में वोट डालने का हक मिला, बा उसमें चुनाव कईयों को चुनाव लड़ने का भी मौका मिला, जिनके अगर वोट नहीं बने थे, अगर वोट बनने से अगर वो वोट नहीं बनते तो वो चुनाव मैदान में चुनाव नहीं लड़ सकते थे। बाकी मैंने एक ही दिनांक को अठाई बारह दो हज़ार बीस को तेरह वोट पंचायत के पास बढ़ने के लिए देता हूँ। उनमें से तेरह में से चार वोट बन जाते हैं, बाकी नौ रह जाते हैं। बाकी एक वोट मैंने उनतीस बारह को दिया। उनतीस बारह को जब एक लड़की है दीक्षा, उससे पूछा गया तो उसने बोला मैं पंचायत सेक्रेटरी के पास वोट बनाने के लिए गई थी, परंतु पंचायत सेक्रेटरी ने मुझे ये बोला कि आपकी आयु वोट बढ़ने के लिए योग्य नहीं, जबकि उसकी आयु अठारह मास अठारह वर्ष नौ मास है, उसका वोट नहीं बनाया गया। बाकी तीन मैंने और वोट दिए। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि तेरह में से चार वोट कैसे बढ़ने गए और नौ क्यों नहीं बने? क्या वो एक पक्ष को पंचायत लाभ देना चाहती थी? इसका आज तक मुझे उत्तर नहीं दिया। मैंने डी साहब को भी अप्रोच किए, लिख के दिया, और पाँच एक दो हज़ार इक्कीस को मैंने इसके इसके बारे में डीपीओ साहब को भी दिए, परंतु आज तक कोई मुझे ये नहीं मिला। तो कब मिलेगा? क्या वो इसमें वोट डालने के हकदार होंगे जो मैंने तेरह वोट दिए, और ये धांधली क्यों मचाई गई कि चार ही बनाए गए और बाकी नहीं बनाए गए? क्या कोई मतभेद था इनमें?
तो सर आप हमें ये बताइए कि आप क्या मानते हैं कि जो पंचायत के सदस्य हैं जो चुन के आते हैं वो कैसे होने चाहिए?
पंचायत के सदस्य ईमानदार होना चाहिए और कर्मठ होना चाहिए, मेहनती होना चाहिए, और ये नहीं अपने विकास के लिए, जैसे मैं पहले बोला कि मेरा देश पंचायत में एक विकास कराना है, बाकी तो मैंने एक रिटायर एक्स आर्मी हूँ मैं, और बाकी एचआरटीसी से भी मैं रिटायर आ गया हूँ। मुझे अपनी समस्या को पहले की सेवा करना चाहता हूँ। एक पंचायत के सदस्य जो आए पंचायत में तो सेवा के तौर, सेवक के तौर के आए, ना कि कोई अपना रोजगार ये करने के लिए आए, कि पंचायत सेवा की भावना से आए, सिर्फ पंचायत में, बाकी नहीं, ईमानदारी से।
अच्छा सर, तो आप हमें ये बताइए कि जैसे अभी इक्कीस तारीख को जो जोल सप्पड़ पंचायत है उसके चुनाव होने हैं, तो लोगों से आप क्या आग्रह करना चाहेंगे?
मैं लोगों से विकास करने का ईमानदारी से, बिना किसी भेदभाव से सबकी समस्या हल करने का ही एक लोगों को आश्वासन देता हूँ और सभी गरीबों की समस्या, पशुओं, बारह पशुओं की जैसे मैंने पहले ही बोल चुका हूँ, तो इसका मैं लोगों को जब मैं पंचायत में आ जाऊँ आश्वासन देता हूँ और मैं पंचायत से अपील करता हूँ कि बाकी भी प्रधान, उप प्रधान अपना वार्ड पंच ईमानदार चुने। जैसे मैंने लिखा हो, हमारी पंचायत में तीन ईमानदार जेसीओ जो कि पंचायत में बहुत ही कर्मठ और ईमानदार हैं, जिनके आगे अगर हम भी पंचायत में ईमानदार से चुन के आ जाते हैं तो एक पंचायत का ही नक्शा ही बदल के रख दिया जाएगा। पंचायत हमारी एक घोटालों में आगे नहीं होगी, परंतु एक विकास के नाम पर आगे होगी।
ओके, धन्यवाद सर हमारे साथ बात करने के लिए। तो ये थे दलीप सिंह जी, जिन्होंने बताया कि जो भी पंचायत वासियों को, लोगों को जो भी समस्याएं आएंगी उन्हें ये समाधान करने की कोशिश करेंगे और अपनी पंचायत को आदर्श पंचायत बनाएंगे।